अस्सी परसेंट महिलाओं को ये पता ही नहीं होता कि उनको PCOD है। उन्हें पता तब चलता है जब वो कंसीव करना चाहती हैं या गर्भ धारण करना चाहती हैं और वो नहीं कर पाती, तो डॉक्टर्स उनको बोलते हैं कि आप अल्ट्रासाउंड कराइए, जिसे सोनोग्राफी भी कहा जाता है। और जब वो अल्ट्रासाउंड करवाती हैं तो वहाँ पर डायग्नोस होता है PCOD. नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं Dr.Shaista Khan आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel पर। और आज का जो मेरा टॉपिक है आप समझ ही गए किस बारे में बात करने वाली हूँ मैं। लेकिन PCOD के बारे में अब तक जितनी भी जानकारी आप सर्च कर चुके हैं, चाहे गूगल पे हो या यूट्यूब पे हो, ये वीडियो उन सबसे बिल्कुल अलग होने वाली है। क्योंकि मैं जो रेफरेंस देने वाली हूँ, पहली बात तो यह है जो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस मैंने अपने पूरे करियर में गेन किए हैं वो बताऊंगी। साथ ही साथ आपको बताऊंगी Ayurveda, Allopathy और Holistic Science क्या कहता है इस बीमारी के बारे में। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा क्योंकि बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है वीडियो। PCOD यानी Polycystic Ovarian Disease, इसे polycystic ovarian syndrome भी कहा जाता है। इसका पहला केस जो आया था वो आया था 1935 में, यानी 1935 में। और अगर 1935 से आज आप कंपेयर करके देखें तो हर पाँच में से एक महिला को है PCOD. क्या रीज़न है, क्यों इतनी तेज़ी से बढ़ रही हैं बीमारियां? दोस्तों, अब तक की स्टडी में जितना भी मैंने अपने करियर में देखा है, बहुत सारी बातें आपके साथ शेयर करूंगी। सबसे पहले तो इस बारे में जानते हैं कि कहाँ से शुरुआत होती है, क्योंकि वो ज़्यादा ज़्यादा जानना ज़रूरी है हमारे लिए। तो एक चीज़ हम सभी जानते हैं कि एक महिला या जब भी एक लड़की बाल अवस्था में से किशोर अवस्था की तरफ जाती है, टीनेज में जाती है, उसकी प्यूबिक एज स्टार्ट होती है, तो दो चीज़ें 30 से 35 साल तक उसको साथ चलती हैं। वो होती है मेंस्ट्रुअल फ्लो और ओव्यूलेशन। ये हर मंथ होता है। अगर वो लड़की, वो महिला स्वस्थ है तो हर महीने उन्हें मेंसेस भी होंगे, साथ ही साथ उनको एग्स भी बनते हैं। दिक्कत तब आती है जब कुछ इस तरह की बीमारियां होती हैं तो ना तो वो मेंस्ट्रुअल फ्लो कॉमन रह पाता है, नॉर्मल रह पाता है, और ना ही ओव्यूलेशन टाइम पर हो पाता है। तो क्या रीज़न है, क्या Causes हैं, क्या लक्षण है, इन सब के बारे में बात करने वाली हूँ वन बाय वन। तो सबसे पहले बात करूँगी मैं लक्षण के बारे में। PCOD के symptoms या लक्षण आजकल मेरे ख्याल में लोगों ने इतनी रिसर्च कर ली है कि सभी जानते हैं कि होता क्या है। और कुछ ऐसे symptoms हैं जो देखते ही हम सोचते हैं कि भाई कहीं PCOD तो नहीं हो गई। तो कुछ समझदार लोग क्या करते हैं कि फ़ौरन अपने डॉक्टर की तरफ भागते हैं और पूछते हैं कि प्लीज़ हमारा चेकअप कराएं और हमें बताएं कि क्या हमें ये बीमारी हो रही है, जिसकी मैं तारीफ़ करती हूँ। क्योंकि सभी लोग बीमारियों को इग्नोर नहीं करते। कुछ ऐसे जागरूक लोग भी हैं जो अपनी सेहत को लेके बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हैं, समझते हैं कि सेहत का क्या महत्व होता है। तो अगर सिम्टम्स की हम लोग बात करें तो सबसे कॉमन सिम्टम्स जो हर कोई जानता है वो है चेहरे पर बाल आना, फेशियल हेयर। और बाल ऐसे नहीं कि हल्का सा रुआ आ रहा है, बाल इस तरीके से आते हैं जैसे कि पुरुषों को दाढ़ी के बाल होते हैं, बहुत ही हार्ड होते हैं वो बाल, स्पेशली इस पार्ट में, इस पार्ट में मतलब बहुत ज़्यादा ग्रोथ होने लगती है महिलाओं के अंदर। तो ये एक लक्षण होता है जिसको देखते ही अगर इस तरह के कोई सिम्टम्स आपको दिखाई दे रहे हैं तो थोड़े सावधान हो जाइए, अल्ट्रासाउंड ज़रूर करवाइए ताकि आपको पता चल सके कि कहीं इस तरह की किसी बीमारी का शिकार तो नहीं हो रहे आप। दूसरा सिम्टम वो है अनियमित माहवारी या इरेगुलर मेंस्ट्रुअल साइकिल। अगर आपको जो मेंसेस आते हैं, मेंस्ट्रुअल साइकिल है आपका, वो डिस्टर्ब हो रहा है, दो दिन, एक हफ्ता, दो हफ्ते, एक महीने, दो महीने, कई बार तीन तीन महीने डिले होता है, तो थोड़े से सावधान हो जाइए। हो सकता है कि PCOD की शुरुआत हो गई हो और आपने ध्यान नहीं दिया हो, तो इस चीज़ का आपको ख़ास तौर पे ध्यान देना है। उसके अलावा बालों का बहुत ज़्यादा झड़ना, मतलब आपने देखा है कि हेयर फॉल तो मैं मानती हूँ कि अनगिनत रीज़न हो सकते हैं हेयर फॉल के, लेकिन अगर आपको लग रहा है कि इन सिम्टम्स के साथ आपके बाल भी बहुत तेज़ी से झड़ रहे हैं तो थोड़े से सावधान हो जाइए, क्योंकि PCOD में बालों का झड़ना बहुत ही आम बात है। और ऐसा नहीं कि एक दो बाल झड़ते हैं, काफ़ी अच्छी मात्रा में वो बाल झड़ते हैं। और ऑफ कोर्स मैं एक चीज़ जानती हूँ कि झड़ते हुए बाल किसी को भी अच्छे नहीं लगते, बहुत दुख होता है। तो इसीलिए इस चीज़ का भी ध्यान रखें कि कहीं ये जो आपके लक्षण है किसी और बीमारी की तरफ तो इशारा नहीं कर रहे। उसके अलावा चेहरे पर पिंपल्स होना, एक्नी एक बहुत बड़ा एक रीज़न हो सकता है, क्योंकि ऑफ कोर्स अगर चेहरे पे पिंपल्स हो रहे हैं, एक तो होते हैं टीनेज की वजह से जो होते ही हैं, लेकिन अगर आपको लग रहा है कि वो स्वाभाविक नहीं है और बहुत ही अस्वाभाविक तरीके से बढ़ते चले जा रहे हैं तो थोड़ा सा ध्यान दीजिए, PCOD के सिम्टम्स भी हो सकते हैं। उसके अलावा बालों में डैंड्रफ होना, अगर आपको लग रहा है कि बहुत ज़्यादा डैंड्रफ बढ़ रहा है तो ये भी एक रीज़न हो सकता है, क्योंकि सिम्टम्स हैं ऑफ कोर्स, और सिम्टम्स किसी भी बीमारी की तरफ इशारा कर सकते हैं। उसके अलावा पेट में दर्द होना और पेट में भी जो लोअर एब्डोमेन में आपके दर्द होना, देखिए मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान तो होता ही है, कई लड़कियां शिकायत करती हैं, वैसे होना नहीं चाहिए बट जो शिकायत करते हैं आ, कोई कई रीज़न हो सकते हैं उस दर्द होने के भी। लेकिन उसके अलावा भी अगर आपको बिला वजह भी दर्द हो रहा है, लाइक आपको मेंसेस नहीं हो रहा है उसके बावजूद भी आपको लोअर एब्डोमेन में पेन हो रहा है, तो ऑफ कोर्स एक अल्ट्रासाउंड आपको ज़रूर करा लेना चाहिए, क्योंकि ये इशारा कर रहा है कि ये जो पर्टिकुलर पार्ट है, क्योंकि जो हमारी ओवरीज हैं वो वहीं पर ही स्थित होती हैं, तो इस चीज़ के लिए हमें थोड़ी सी सावधानी बरतें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
उसके अलावा अगर किसी को बार बार गर्भपात हो रहा है, मिसकैरेज हो रहा है और आप नहीं समझ पा रहे क्यों हो रहा है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि हम लोग खुद ही डॉक्टर बन जाते हैं, हमें लगता है कि हमने बहुत ज़्यादा नॉलेज गेन की हुई है, यूट्यूब और फेसबुक हम लोग मतलब सर्च करते रहते हैं, गूगल पे हमें काफ़ी जानकारी है। दोस्तों जानकारी सब अपनी जगह होती है, लेकिन डॉक्टर्स जो इतने साल पढ़कर मेहनत करते हैं उनकी जानकारी भी अपनी जगह मायने रखती है। तो कभी भी इस तरह की समस्या आ रही है, आपको लग रहा है कि आप बार बार कंसीव नहीं कर पा रहे हैं और नहीं कुछ नॉर्मल नहीं लग रहा है, तो एक बार अपने चिकित्सक से सलाह ज़रूर ज़रूर लें। इसके अलावा अचानक से मोटापा बढ़ जाना, मतलब आप बिल्कुल नॉर्मल हैं, आप अच्छा खाते हैं, आप कोई बदपरहेज़ी नहीं करते, लेकिन अचानक आपको ऐसा लग रहा है कि आपका वेट गेन होता जा रहा है और आपको वो रीज़न समझ में नहीं आ रहा है, तो भी एक बार आपको ये ज़रूर सोचना चाहिए कि कहीं ये सिम्टम्स आपको PCOD की तरफ तो नहीं लेके जा रहा है। इन चीज़ों का आपको विशेष करके ख्याल रखना है दोस्तों, क्योंकि जितने भी सिम्टम्स हैं अगर इनमें से आपको चार या पांच सिम्टम्स भी अपने अंदर दिखाई दे रहे हैं, मैं ये नहीं कह रही कि एक सिम्टम देखते ही आप चल पड़िए, ऐसा भी नहीं है, लेकिन अगर आपको लग रहा है कि चेहरे पे बाल भी आ रहा है, आपको लग रहा है लोअर एब्डोमेन में पेन भी हो रहा है, आपको लग रहा है कि मेंसेस जो है वो इरेगुलर होने लगे हैं, बाल झड़ रहे हैं, चेहरे पे दाग बनते जा रहे हैं, आपको झुर्रियाँ आ रही हैं या आपको पिंपल्स एक्नी हो रहे हैं या डेंड्रफ बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, आपको इस तरह की कोई समस्या आ रही है, मिसकैरेज हो रहा है, आप कंसीव नहीं कर पा रहे हैं, अगर इनमें से चार सिम्टम्स भी आपको एक साथ दिख रहे हैं तो मेरे ख्याल में कोई रीज़न नहीं रह जाता आपके पास कि आप अल्ट्रासाउंड ना कराएं। ज़रूर कराइए, क्योंकि उससे क्या होता है कि एक तो आप एक तुक्के में इलाज कराते हैं और आप खुद ही अपनी डॉक्टर बने हुए हैं, कुछ ना कुछ खाए जा रहे हैं, यहाँ से कुछ मंगा लिया, उसने कुछ नुस्खा बता दिया। देखिए अगर आप ये चीज़ें कर रहे हैं, ये खांसी नज़ले ज़ुकाम में ये चीज़ें अच्छी लगती हैं, कर लीजिए, लेकिन जब किसी सीवियर डिजीज़ की तरफ आपके सिम्टम्स इशारा कर रहे हैं तो अपनी सेहत के साथ खिलवाड़ करना मैं नहीं मानती कि किसी भी हद तक जायज़ है, ख़ास तौर पे जब आपके reproductive organs की बात हो रही है और आप उस एज में हैं जहाँ पर आपको कंसीव करना है, आपको माँ बनना है, मातृत्व का जो एक सौभाग्य है वो आपको प्राप्त होना चाहिए। अगर उस वक्त आप इस तरह के एक्सपेरिमेंट्स कर रहे हैं then I am sorry, आप उस बीमारी को इतना बढ़ा लेंगे कि डॉक्टर्स को भी शायद रिकवर करने में उस बीमारी को काफ़ी लंबा समय लग जाएगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए, थोड़ी सी जागरूकता लाइए। और ये videos बनाने का रीज़न यही होता है कि जितने लोगों तक पहुँचे वो थोड़ा सा अपनी तरफ ध्यान दें, समझें कि कहीं हमें तो ये प्रॉब्लम नहीं हो रही, कहीं ये सिम्टम्स हमारे अंदर तो नहीं दिखाई दे रहे। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो ये सारे सिम्टम्स को ध्यान रखिए और हाँ, वहम मत पालिए, ठीक है। कुछ लोग ये भी करते हैं कि उन्हें लगता है कि नहीं भी होता तो होने लग जाता है, ऐसा नहीं। जैसा कि मैंने कहा, चार या पांच सिम्टम्स दिखने के बाद ही आप अल्ट्रासाउंड के लिए अपने डॉक्टर के साथ सलाह लें।
तो ये थे हमारे कुछ सिम्टम्स। अब बढ़ेंगे इनके Causes. जी हाँ, क्योंकि जब तक बीमारी की जड़ नहीं पकड़ेंगे उसका इलाज कैसे कर पाएंगे। तो आइए बढ़ते हैं Causes की तरफ, यानी कारण की तरफ। तो दोस्तों बात करते हैं रूट कॉज के बारे में कि क्या है बीमारी की जड़। अगर जड़ पकड़ लेंगे तो बीमारी का इलाज करना आसान हो जाएगा, है ना। तो बात करते हैं रूट कॉज के बारे में। लेकिन मैंने एक चीज़ आपको बताई थी कि कारण जो हैं वो मैं आपको अलग-अलग तरीके से बताऊंगी। मैं आपको बताऊंगी Allopathy द्वारा, मैं आपको बताऊंगी Ayurveda द्वारा और मैं आपको बताऊंगी Holistic Science द्वारा। दोस्तों अगर मॉडर्न मेडिसिन की बात करें या Allopathy की अगर हम लोग बात करें तो जो इसका कॉज बताया जाता है सबसे ज़्यादा, जिस पे सभी डॉक्टर्स अग्री करते हैं, वो है हार्मोनल इम्बैलेंस। अब आप सोचेंगे कि हार्मोन्स कौन से, ठीक है, क्योंकि हार्मोन्स तो कई प्रकार के होते हैं। तो एक चीज़ बोली जाती है कि अगर महिलाओं में एंड्रोजन हार्मोन ज़्यादा बन रहे हैं, देखिए रीज़न क्या होता है कि पुरुषों में एंड्रोजन हार्मोन ज़्यादा बनते हैं और महिलाओं में एस्ट्रोजन हार्मोन की संख्या जो होती है वो ज़्यादा होती है। इसी वजह से महिलाओं में इस तरह की चीज़ें होती हैं जैसे कि कंसीव करना, डिलीवरी, बच्चे, सारी चीज़ें उनके reproductive organs बनाए ही उसी लिए गए हैं। उसी तरीके से पुरुषों में क्या होता है एक कि चेहरे पर दाढ़ी आना, ठीक है, थोड़ा सा मस्कुलिन उनको लगना होता है, तो इसलिए एंड्रोजन हार्मोन उनके शरीर में ऑफ कोर्स ज़्यादा होता है जो इन चीज़ों को करता है। लेकिन दिक्कत कहाँ पे आती है, जब महिलाओं में ये एंड्रोजन हार्मोन ज़्यादा बढ़ जाता है तब वो हार्मोनल इम्बैलेंस कहलाएगा ऑफ कोर्स, और एस्ट्रोजन हार्मोन जो ज़्यादा बनना चाहिए वो कम होने लगता है। तो इससे क्या होता है, अगर आप Holistic Science को जानते हैं तो उनका यिन यांग डिस्टर्ब हो जाता है। या फिर अगर मॉडर्न मेडिसिन की ही बात करूं तो होता क्या है कि जो चीज़ें पुरुषों में होती हैं वो महिलाओं में होनी शुरू हो जाती है, जैसे कि चेहरे पे बाल आना, दाढ़ी आना। ऑफ कोर्स अगर महिला के शरीर में पुरुषों के हार्मोन ज़्यादा बन रहे हैं तो क्या होगा, ऑफ कोर्स उनके दाढ़ी आती है तो उनके भी दाढ़ी आने लगती है। साथ ही साथ कई केसेस में तो मैंने देखा कि चेस्ट पे बाल भी आने लग जाता है। ऐसा होता है, मजाक की बात नहीं है। और ये चीज़ें होती क्यों हैं? ऑफ कोर्स अगर हार्मोन्स डिस्टर्ब हो रहे हैं तो ये चीज़ होना बहुत ही बहुत ही स्वाभाविक है। उसके अलावा अगर दूसरे कॉज पे जाएं तो उसके बारे में भी बात की जाती है, वो है डायबिटीज़। अगर आप डायबिटिक हैं, आपको शुगर है, मधुमेह की समस्या है, तो भी आपको PCOD हो सकती है, क्योंकि कहीं ना कहीं आपका जो शरीर है उसमें हार्मोन्स तो इम्बैलेंस हो ही रहे हैं। तो ये बात बिल्कुल वाजिब है कि अगर आपको डायबिटीज़ है, आप ख्याल नहीं रख रहे हैं, आपकी रिपोर्ट्स पॉजिटिव, मतलब एक तरीके से पॉजिटिव इन द सेंस आपकी अच्छी नहीं आ रही हैं, तो फिर PCOD होने के चांसेस काफ़ी हद तक बढ़ सकते हैं। इसके अलावा ये भी कहा जाता है कि एक जेनेटिक बीमारी है, आपकी माता से आपको आ सकती है या आपकी नानी अगर दादी कोई समस्या है तो वो आप तक ये बीमारी पहुंच सकती है। तो ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न हो सकता है। उसके अलावा जो बहुत बड़ा रीज़न बताया गया है मॉडर्न मेडिसिन के द्वारा या Allopathy में, वो है हमारा लाइफस्टाइल। क्योंकि लाइफस्टाइल पे आके तो बात ही ख़त्म हो जाती है। लाइफस्टाइल हमने अपना ऐसा कर रखा है कि PCOD तो क्या, कई अन्य बीमारियों को हम लोग दावत देते हैं और बीमारियां भी खुश होती हैं कि अरे भाई क्या क्या शरीर मिला है, बीमारियां ही बीमारियां हैं, मज़ा ही आ गया, तो सबके लिए जगह है यहाँ पे, है ना। आपको लगेगा डॉक्टर साहब मजाक कर रहे हैं, ऑफ कोर्स यार मजाक भी लगता है और कई बार हंसी भी आती है कि क्या है ये। अगर आपके शरीर में आपका लाइफस्टाइल ठीक नहीं है, आपके सोने का पता नहीं है, उठने का पता नहीं है, खाना खाने का पता नहीं है, आपको यही नहीं पता आपको खाना क्या है, आप कुछ भी बस डाले जा रहे हैं अपने शरीर के अंदर, तो लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स नहीं होंगे तो क्या होंगे। डायबिटीज़ भी लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है, हार्मोन्स पर बिगड़ रहे हैं वो भी लाइफस्टाइल डिसऑर्डर की वजह से बिगड़ रहे हैं, लाइफस्टाइल ख़राब होने की वजह से। तो जितनी भी डिजीज़ हैं, इनफैक्ट मैं तो यही बोलती हूँ पेशेंट्स को कि आप लाइफस्टाइल ठीक कर लो, ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी किसी भी चीज़ की, डॉक्टर्स की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लाइफस्टाइल ठीक करना है सिर्फ, करना क्या है, थोड़े से एफर्ट लगाने, अगर लगा लिए तो PCOD तो क्या, कोई सी भी बीमारी आप खुद ठीक कर सकते हैं, इतनी विल पावर होगी आपके अंदर। करना क्या है, समय पर खाना खा लीजिए, समय पर ब्रेकफास्ट करना है, समय पर उठना है, समय पर जागना है, कुछ अच्छी आदतें अडॉप्ट करनी है, जैसे एक्सरसाइज करनी है, योगा कर लीजिए। अगर इस तरह की आप थोड़ी सी एक परसेंट अपने अंदर चेंजेस लाते हैं ना, तो मैं वादा करती हूँ आपसे कि PCOD जैसी बीमारी आपके शरीर में रुक ही नहीं पाएगी। एक बार कोशिश की करके देखिए। बहुत सारे पेशेंट ठीक हुए हैं जिन्होंने मुझसे वादा किया था कि मैम आपकी बात को प्रॉपर फॉलो करेंगे और वो ठीक हुए हैं, तो आप क्यों नहीं हो सकते? बिल्कुल हो सकते हैं और होंगे, ये मैं कह रही हूँ। लेकिन सिर्फ थोड़ा सा आपको मेहनत करनी है, कोशिश करनी है कि जो मैं वीडियो के माध्यम से आपको बता रही हूँ उसको थोड़ा सा अगर आप फॉलो कर लें तो मुझे ऐसा लगेगा कि जो मेरा मीडिया वीडियो बनाने में जो मेरी मेहनत लगी है, जो मेरा टाइम लगा है, वो वसूल हो गया। प्लीज़ ज़रूर कीजिएगा। तो ये कुछ Causes थे जो Allopathy में या मॉडर्न मेडिसिन में बताए जाते हैं। अब बात करती हूँ आपको कि Ayurveda क्या कहता है, क्योंकि मैंने आपसे क्या कहा था, तीन प्रकार से बताऊंगी आपको। मॉडर्न साइंस के अकॉर्डिंग बताया, अब बात करूंगी एंशिएंट Ayurveda के आधार पे, यानी कि Ayurveda क्या कहता है।
देखिए दोस्तों, इस बात को हम लोग नहीं जुटला सकते कि मॉडर्न मेडिसिन में जितनी भी ये आपको रीज़न बताए गए ये गलत है। बिल्कुल ठीक है। हार्मोनल इम्बैलेंस को ले लीजिए, डायबिटीज़ को ले लीजिए, जेनेटिक को ले लीजिए, या फिर जो भी मैंने आपको लाइफस्टाइल डिसऑर्डर बताया वो सब भी आयुर्वेद भी कहता है, बहुत पहले कह चुका है कि ये सब नहीं ध्यान रखोगे तो ये सब बीमारियां होंगी। लेकिन एक मेजर कॉज जो आयुर्वेद बताता है वो है आम। मैंगो नहीं, आप सोचेंगे मैंगो की बात कर रही हूँ, आम मीन्स टॉक्सिन्स। जी हाँ, वो विषाक्त पदार्थ या वो विषैले पदार्थ जो आपके शरीर में धीरे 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 जमने लगते हैं और आपकी जो reproductive organs है या आपके अदर ऑर्गन्स हैं उनको दूषित करना शुरू कर देते हैं। आप सोचेंगे दूषित किस तरीके से कर रहे हैं, बताती हूँ दोस्तों। आप कुछ भी खाते हैं, ठीक है, आपने मान लीजिए आपको जंक फूड का ज़्यादा शौक़ है या आपको ऐसा खाना ज़्यादा पसंद है जैसे कि तामसिक भोजन आपको ज़्यादा पसंद है और आप वो ऐसे टाइम पे खाते हैं जो उस टाइम पच नहीं पाता या आपकी फिज़िकल एक्टिविटी इतनी नहीं है कि उस खाने को पचा पाए। आप मेरी बात समझ पा रहे होंगे। यानी कि आप मान लीजिए आपने बहुत सारा चिकन टिक्का खा लिया या कोई ऐसी भारी खाना तला हुआ भारी सा छोले भटूरे या बहुत सारी चीज़ें ऐसी खा ली, अगर आप फिज़िकल एक्टिविटी नहीं कर रहे हैं तो आपका क्या लगता है कि वो भोजन शरीर में जाके कितने घंटे में पच जाएगा? योग संस्कृति के अनुसार आपको 90 मिनट के अंदर खाना बना के खा लेना चाहिए। और अगर आप श्रीमद् भगवत गीता की भी बात करेंगे तो भी तीन घंटे से रख, ऊपर रखा हुआ खाना नहीं खाना चाहिए, उसमें तमस आ जाता है, जड़ता आ जाती है, जो हमारे शरीर में टॉक्सिन्स यानी आम को बढ़ाती है। तो फिर कैसे ठीक होंगे हम लोग? और आयुर्वेद कहता है कि ये PCOD हो, फाइब्रोसिस हो, इवन कैंसर के लिए भी आयुर्वेद कहता है कि सबसे बड़ा जो कॉज होता है वो होता है आम यानी टॉक्सिन्स। तो कैसे ठीक कर सकते हैं? थोड़ी देर पहले ही बताया है आपको जब मैं Allopathy के बारे में बता रही थी कि थोड़े से चेंजेस करने हैं। आप कोशिश कीजिए कि खान पान में थोड़े से चेंजेस करें, ठीक है, हल्का खाना खाएं। अगर सात्विक फूड खाएं तो उससे बेहतर तो कुछ हो ही नहीं सकता। मतलब इतनी जल्दी आप अपने आप को रिकवर कर लेंगे कि आप सोच भी नहीं सकते। अगर आपने थोड़ा सा अपना खाने को बदल दिया, आप कहेंगे अरे डॉक्टर साहब कैसी बात कर रहे हैं, आ, बटर चिकन के बगैर नींद कैसे आएगी, या अगर चिकन बिरयानी नहीं खाएंगे, या फिर हम लोग मतलब रात को रखा हुआ खाना अगर सुबह टिफ़िन में पैक करके नहीं लेके जाएंगे, मेरे पास तो टाइम नहीं है बनाने का।
ऑफ कोर्स मैं समझ सकती हूँ भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में जब एक महिला घर भी संभालती है और उसे ऑफिस भी जाना पड़े और पुरुष भी जिन पे घर की भी जिम्मेदारियाँ हैं और वो दिन भर ऑफिस से थक कर आते हैं, हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वो इतनी मेहनत लगाएं कि घंटों खाना बनाएं। मैं समझ सकती हूँ, लेकिन अगर आप YouTube Channel पे ही सर्च करें तो आपको ऐसी बहुत सारी रेसिपीज़ मिल जाएंगी जो जल्दी बनती हैं, जो सात्विक भी होती हैं, जो खाने में बहुत हल्की होती हैं। इवन अगर आप थोड़ा सा अपने खाने को ही, जो स्टाइल है आपका या आपकी टाइमिंग है, अगर उसको आप थोड़ा सा मैनेज कर लें, आप कोई भी बीमारी ठीक कर सकते हैं। इवन बीमारी होगी ही क्यों अगर आप उस चीज़ को ठीक कर लेंगे तो। तो इस चीज़ का आपको विशेष करके ध्यान रखना है कि खाना एक तो बासी खाने से परहेज़ रखें, जंक फूड को बिल्कुल बिल्कुल बड़ी वाली नो बोल दें, ठीक है, कि भाई बिल्कुल ब्रेकअप हो गया, तुमसे खाना ही नहीं है तुम्हें, ठीक है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो मैं गारंटी देती हूँ गाइस, आपको इस तरह की कोई भी समस्या नहीं आएगी, बट प्लीज़ थोड़ा सा अपने अंदर चेंजेस लाने पड़ेंगे, क्योंकि अगर आप तैयार नहीं हैं चेंजेस लाने के लिए तो मैं आपसे निवेदन कर रही हूँ इस वीडियो को यहीं छोड़ दीजिए, कोई फ़ायदा नहीं है मेरा बोलने का भी और आपका ये वीडियो देखने का भी। हाँ, अगर आप थोड़े से चेंजेस लाने के लिए तैयार हैं तो मैं वादा करती हूँ कि मैं आपका साथ देने के लिए तैयार हूँ। अब पर्सनली भी अगर आप चाहें मुझसे कंसल्ट कर सकते हैं, मेरे क्लिनिक आ सकते हैं अगर आप दिल्ली में हैं तो, या नहीं भी हैं, आप कहीं और रहते हैं तो कहीं तो कोई डॉक्टर, कोई आयुर्वेदिक चिकित्सक या कोई अदर डॉक्टर्स होंगे, उनसे सलाह लीजिए, पूछिए उनसे क्या कर सकते हैं आप। तो ये था रूट कॉज Ayurveda के अनुसार। अब मैं बात करूंगी Holistic Science के अनुसार कि किस तरीके से Holistic Science बताता है कि कौन सा है रूट कॉज PCOD के लिए। बढ़ते हैं Holistic Science की तरफ। दोस्तों, Ayurveda के साथ साथ मैं Holistic Science में भी प्रैक्टिस करती हूँ और आज की डेट में 50 से ज़्यादा थेरेपीज़ में वर्क कर रही हूँ। अगर आप किसी से भी रीज़न पूछेंगे PCOD का तो ज़्यादातर लोग बताएंगे कि भाई Allopathy के अनुसार ये है या Ayurveda के अनुसार ये है, लेकिन Holistic Science क्या कहता है ये बहुत कम लोग बता पाते हैं। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि Holistic Science क्या बोलता है इस बारे में। तो गाइस, एक सब्जेक्ट जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है, चाहे हम एक्यूप्रेशर पढ़ें, एक्यूपंक्चर पढ़ें, सुजोक पढ़ें या कुछ भी पढ़ें, उसमें एक टॉपिक आता है जिसे हम लोग कहते हैं यिन यांग और पंच तत्व का सिद्धांत, यानी yin yang theory and five element theory. अगर मैं यिन यांग थियरी की तरफ जाऊं तो यिन और यांग क्या होता है? यिन यानी महिला और यांग यानी पुरुष। अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको हार्मोनल इम्बैलेंस के बारे में बताया, यानी कि जब महिलाओं में पुरुषों के हार्मोन बनने लगे और पुरुषों में महिलाओं के हार्मोन भी बनते हैं। तो उस जो कंडीशन होती है Holistic Science में हम उसे बोलते हैं यिन यांग बढ़ जाना, यानी कि महिला में यांग बढ़ गया और पुरुष में यिन बढ़ गया। तो ये एक बहुत बड़ा रीज़न हो सकता है कि अगर आप Holistic Science में प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आप पहले ये देखेंगे कि किसमें क्या बढ़ा है। ऑफ कोर्स अगर महिला है और उसे PCOD की समस्या है, चेहरे पे बाल आ रहे हैं, तो उनमें यांग जो है वो एक्सेस हुआ है, जिसके कारण से उनके शरीर में ये सब समस्याएं आ रही हैं, हार्मोन्स इम्बैलेंस हुआ है। अब बात करते हैं पंचतत्व के सिद्धांत की तरफ, यानी फाइव एलिमेंट थियरी की तरफ। फाइव एलिमेंट थियरी, देखिए फाइव एलिमेंट थियरी सभी, अगर मैं चिकित्सा प्रणालियों की बात करूं तो सभी की अलग-अलग है, आयुर्वेद की भी अलग है, बट यहाँ मैं बात कर रही हूँ एक्यूप्रेशर की, चाइनीज़ एक्यूप्रेशर की। तो उनकी फाइव एलिमेंट थियरी होती है। शुरुआत करते हैं वो वायु से, फिर अग्नि, फिर पृथ्वी, फिर आकाश और फिर जल। यानी शुरुआत वायु से करते हैं और अंत जल पे जाके करते हैं। ये उनकी फाइव एलिमेंट थियरी है। ओके, तो चाइनीज़ एक्यूप्रेशर में क्या कहा जाता है कि मानव शरीर में जो भी समस्याएं आ रही हैं, जो भी बीमारियां आ रही हैं, वो क्यों आ रही हैं? इन पांच तत्वों के बिगड़ने से। यही बात आयुर्वेद में भी कही जाती है कि अगर ये पंच महाभूत, ये, ये पांच तत्व जो हैं, ये अगर हमारे शरीर में बिगड़ेंगे तो हम बीमार होंगे ही होंगे। लेकिन आयुर्वेद में एक कॉन्सेप्ट आ जाता है, वो होता है वात पित्त और कफ। वो वात पित्त और कफ भी इस पंच तत्व के सिद्धांत पर ही बना हुआ है। काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, इसको सिंपल कर देती हूँ कि अगर आप होलिस्टिक में प्रैक्टिस कर रहे हैं तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि अगर किसी को PCOD की समस्या है और आप उसका इलाज करने वाले हैं तो ये देखिए कि कौन सा एलिमेंट बिगड़ा है, ठीक है। क्योंकि सिस्ट क्या होती है, सिस्ट जो होती है वो हार्ड नहीं होती, वो थोड़ी गिलगिली सी होती है, क्योंकि इसके अंदर जो होता है वो जेल होता है, वो हार्ड नहीं होती। और जब हम लोग किसी गिलगिली की या किसी आ, पानी वाली चीज़ की बात करते हैं तो हम कौन से तत्व पे जाते हैं, क्या बढ़ता है? ह्यूमिडिटी, ठीक है। यानी कोई चीज़ का फैलाव हुआ है, कोई चीज़ बढ़ गई है, तो उसे हम कहाँ पे लेके जाते हैं? ह्यूमिडिटी पे। अगर यही फाइब्रॉइड्स होती तो हम कहाँ जाते? मेटल इम्बैलेंस हुआ है, ठीक है, यानी आकाश तत्व बिगड़ा है। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ है? ह्यूमिडिटी बढ़ी है, पृथ्वी तत्व बिगड़ा है। ये मैं Holistic Science के अकॉर्डिंग बता रही हूँ आपको। अगर आप समझते हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो आप बड़े अच्छे से समझ पाएंगे मेरी बात करने के तरीके को। तो ये रीज़न है। तो हमें क्या treatment देना है? अगर आपको Holistic Science के अकॉर्डिंग करना है तो आपको treatment देना है पंचतत्व के सिद्धांत में जाके कि आप जो ह्यूमिडिटी एनर्जी है उसको आप ट्रीट करेंगे तो आप बहुत अच्छे रिजल्ट हासिल कर सकते हैं। तो गाइज़ ये मैंने आपको कारण बताए, Causes बताए कि क्यों होती है PCOD. लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जो Allopathy में बताए वो Ayurveda में भी है, जो Ayurveda में बताए वो Holistic Science में भी, जो Holistic Science में बताए वो उन दोनों में भी है। हम किसी को झुटला नहीं सकते क्योंकि सभी अलग-अलग रिसर्च पर आधारित है। ठीक है, मेरा बताने का रीज़न सिर्फ ये था कि आपको समझ में आ सके कि हमारे शरीर में किस तरीके से बीमारी पनपती है, एंटर करती है और किस तरीके से उसे अनदेखा करने पर वो बढ़ती चली जाती है। रीज़न सिर्फ ये था। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि जो हमारे होलिस्टिक हीलिंग में प्रैक्टिस कर रहे हैं, साथ ही Ayurveda में कर रहे हैं या Allopathy में भी करते हैं, वो इस चीज़ को समझ पाएंगे कि किस तरीके से मैंने रूट कॉज की तरफ आपको लेकर गई हूँ और उसको समझाने की मैंने कोशिश करी है। तो गाइज़, आज हम लोगों ने बात करी कि PCOD है क्या, किस तरीके से बढ़ती है, लक्षण क्या होते हैं, इसके कारण क्या होते हैं। एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगी जो शायद ज़्यादातर लोग नहीं बता पाते हैं, मैंने थोड़ी देर पहले भी आपसे शेयर किया कि हमारी ओवरीज में जो जेल टाइप की सिस्ट बन जाती है, ठीक है, सिस्ट कभी भी हार्ड नहीं होती, उसमें जेल ही होता है, लिक्विड ही होता है अंदर। लेकिन क्या आप जानते हो वो लिक्विड क्या होता है? बताया कभी कभी सर्च करने की कोशिश की? एंड्रोजन हार्मोन्स होते हैं। एग्जैक्टली एंड्रोजन जो शरीर में बढ़ रहा है महिलाओं के जो हार्मोन, वही वो अंदर तरल पदार्थ जो होता है ना, वो एंड्रोजन हार्मोन ही होता है, जिसके बढ़ते पनपते रहने से वो बहुत अच्छे से बढ़ जाती है। तो आप ये सोचेंगे कि मैम आपने एक कारण भी बता दिया, आपने लक्षण भी बता दिया, बट आपने इलाज तो बताया ही नहीं, इलाज ही तो बताना चाहिए था ना। बिल्कुल दोस्तों, इलाज भी बताऊंगी उन्हीं तीन तरीकों से, यानी Allopathy के द्वारा भी, Ayurveda के द्वारा भी, Holistic Science के द्वारा भी, लेकिन अगली वीडियो में, क्योंकि मुझे मालूम है वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी और ऑफ कोर्स जब एक वीडियो का बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है तो उसको मतलब सारी चीज़ें एक वीडियो में डालना पॉसिबल नहीं होता है। तो मैं जो ये PCOD सब्जेक्ट है उसे तीन पार्ट्स में लेकर आने वाली हूँ। अगला जो मेरा वीडियो रहेगा वो रहेगा निवारण के ऊपर, यानी कि treatment क्या देना है आपको। तो मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपके लिए यूज़फुल रही होगी। अगर रही है तो एक थम्स अप तो बनता ही है, क्योंकि काफ़ी रिसर्च करने के बाद मैंने ये वीडियो बनाई है और बहुत ज़्यादा मैसेज आ चुके थे। हालांकि मैं कोई और वीडियो बनाने वाली थी, बट कुछ लोगों ने बहुत रिक्वेस्ट की कि मैम प्लीज़ इस पर बात करिए, तो इसलिए PCOD पे बात करिए। तो मैं मिलूंगी आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, ज़बरदस्त रहिए, स्माइल भी करते रहिए। Be healthy, be holistic. जय हिंद।